दोस्तों, आप लोग जानते हैं उत्तर प्रदेश के माध्यमिक विद्यालयों में इस समय लिपिक की भर्तियाँ आई हुई हैं। लगभग हर ज़िले में जो एडेड माध्यमिक विद्यालय हैं वहाँ पर क्लर्क यानी लिपिक की भर्तियाँ हो रही हैं। सारी चीज़ें आप लोग समझ रहे हैं कि इसमें कौन-कौन अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, फिलहाल मैं इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि इस भर्ती में आपको आवेदन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अगर करना चाहिए तो किन अभ्यर्थियों को करना चाहिए, किन अभ्यर्थियों को नहीं करना चाहिए, और इस भर्ती को लेकर के क्या प्रोबेबिलिटी, क्या आगे चीज़ें दिख रही हैं, उन सब चीज़ों को इस वीडियो में कवर करेंगे। साथ में यहाँ पर एक अपडेट और है जीआईसी प्रवक्ता एलटी गेट कॉलेज चॉइस को लेकर के। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इसी मामले को लेकर के, जीआईसी प्रवक्ता को लेकर के, क्योंकि बहुत ही छोटी सी अपडेट है, उसके बाद हम बात करेंगे अन्य चीज़ों के बारे में। तो फिलहाल आप लोग जानते होंगे कि जीआईसी प्रवक्ता और LT GATE second wait, waiting list के जो भी अभ्यर्थी हैं उनकी कॉलेज चॉइस की प्रक्रिया आज यानी कि 10 अक्टूबर से प्रारंभ हो रही है। और फिलहाल अभी अभी मैंने देखिए वेबसाइट विजिट किया हुआ है, इसी वेबसाइट पर आपकी कॉलेज चॉइस की प्रक्रिया संपन्न होगी, लेकिन अभी तक इस वेबसाइट को एक्टिवेट नहीं किया गया है। ना तो यहाँ पर अभी कोई वैकेंसी की लिस्ट आई हुई है, ना कोई कॉलेज लिस्ट आई हुई है, ना ही यहाँ पर रजिस्ट्रेशन प्रारंभ हुए हैं, ना ही पर यहाँ पर लॉगिन होना प्रारंभ हुआ है। अभी इस वेबसाइट पर कुछ भी नहीं हो रहा है। तो आज से ये चीज़ें प्रारंभ होनी है। उम्मीद है कि शाम तक ये जो वेबसाइट है एक्टिवेट हो जाएगी और शाम तक जो चीज़ें हैं वो शुरू हो जाएंगी और आप लोग जो है शाम से आप अपना कॉलेज चॉइस की प्रक्रिया कर पाएंगे। जैसे ही सारी चीज़ें अपडेट होती हैं तो चैनल के माध्यम से हम आपको ज़रूर अपडेट करेंगे कि किस किस कैटेगरी में, किस किस सब्जेक्ट में, किस किस कॉलेज में कौन कौन सीटें, सारी डिटेल्स आपके समक्ष एक नए वीडियो के माध्यम से देखेंगे और कैसे आपको यहाँ पर, अ, कॉलेज चॉइस करनी है वो चीज़ें भी हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो बने रहिएगा चैनल के साथ। और साथ में आपको बताना चाहेंगे कोई क्वेरी हो, कोई नोटिस पीडीएफ चाहिए होगा तो आप लोग जो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। बढ़ते हैं हम लोग अब दूसरी अपडेट के बारे में जो कि है एडेड जूनियर लिपिक भर्ती 2022। इसमें सभी ज़िलों से लगभग विज्ञापन जारी हो रहे हैं, बहुत सारे ज़िलों से विज्ञापन जारी हो चुके हैं और जिन विद्यालयों से अभी तक नहीं जारी हो पाए हैं तो वो धीरे-धीरे करके जारी हो रहे हैं। ज़्यादातर विद्यालयों में ऑनलाइन आवेदन करने की जो लास्ट डेट है, सॉरी ऑफलाइन आवेदन करने की जो लास्ट डेट है वो 27 अक्टूबर रखी गई है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर आवेदन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पर आपको बता दें जो भर्ती हो रही है वो पेट के स्कोर के आधार पर हो रही है। मिनिमम 50% या परसेंटाइल मांगा गया है। ठीक है, इसके ऊपर जो भी है वो आवेदन कर सकते हैं। पदों की संख्या की बात करें तो यहाँ पर पदों की संख्या ज़्यादातर विद्यालयों में सिर्फ एक ही लिपिक का पद है जिन पर भर्तियाँ हो रही हैं, मतलब एक पद। ठीक है, तो एक पद अगर है वहाँ पर और एक पद के सापेक्ष दस गुना अभ्यर्थी क्वालिफाई मतलब बुलाए जाएंगे टाइपिंग के लिए, और उसके बाद जो टाइपिंग में एलिजिबल होंगे मतलब क्वालिफाई करेंगे वो तीन गुना अभ्यर्थी एक पद के सापेक्ष बुलाए जाएंगे इंटरव्यू के लिए, और उसके बाद फाइनल मेरिट बनेगी। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप फीस की बात करें तो साढ़े सात सौ रुपये आपकी फ़ीस लगेगी, जो भी अनरिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट हैं या फिर ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट हैं, और एससी एसटी ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच सौ रुपये लगेगा। तो अब देखिए किसको आवेदन करना चाहिए किसको नहीं करना चाहिए वो समझिए। जिसका स्कोर पचास परसेंट या उसके आसपास है, जहाँ तक मुझे लगता है बिल्कुल भी आवेदन ना करें, क्योंकि कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है आपका, आपका नाम भी नहीं आएगा। और एक विद्यालय में अगर फॉर्म भरते हैं तो साढ़े सात सौ रुपये या पाँच सौ रुपये आपको कैटेगरी के हिसाब से देना पड़ेगा। अगर आप सपोज करो दस विद्यालयों से फॉर्म भर देते हैं तो साढ़े सात हज़ार रुपये आपके ऐसे ही चले जाएंगे, और कोई प्रोबेबिलिटी नहीं है कि वहाँ पर आपका जो है कट शॉर्ट लिस्टिंग में आपका नाम आए या ना आए। मुझे लगता है कि अगर पचास पचपन भी है तो नाम आने के बहुत ही कम चांसेज है, बहुत ही रेयर होगा किसी विद्यालय में अगर फॉर्म ना पहुँचे, कोई कैंडिडेट ना डाल पाए तो भले ही वहाँ से नाम आ जाए, तो नहीं तो आज के टाइम में इतना कंपटीशन है कि नाम आना मुश्किल है। तो मेरा आप लोगों के सजेशन यही है, अगर आप मेरी माने तो अगर पचास परसेंट, बावन परसेंट, पचपन परसेंट, यहाँ तक कि साठ परसेंट भी है तो आप आवेदन ना करें, क्योंकि बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका सत्तर परसेंट या उसके ऊपर है। ठीक है, तो जैसे सपोज करो एक विद्यालय में एक पद है, वहाँ पर सपोज करो बीस अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है, तो बीस में इन, इन बीसों को सबसे पहले टॉप टू बॉटम पीजीटी की मेरिट के आधार पर लगाया जाएगा और ऊपर के दस अभ्यर्थियों को बुला लिया जाएगा टाइपिंग के लिए। जो नीचे के बचे उन्नीस अभ्यर्थी वो बेकार हैं ना, ना उनसे कोई मतलब, मतलब सॉरी, नीचे के दस अभ्यर्थी बचे वो बेकार हैं, क्योंकि यहाँ पर एक पद के सापेक्ष सिर्फ दस अभ्यर्थियों को ही बुलाया जाएगा। ठीक है, तो अगर आपका मेरिट लो है पेट में तो आप बिल्कुल भी फॉर्म ना भरिएगा, जहाँ तक मुझे लगता है। अगर आपकी इच्छा है, आपको पैसे आपके पास हैं एक्स्ट्रा, ठीक है, आप रिस्क लेना चाहते हैं तो आप भर सकते हैं। ठीक है, और किसको भरना चाहिए तो जहाँ तक मुझे लगता है जिसका सत्तर परसेंट या इसके ऊपर है वो आराम से पीटी का इसका फॉर्म एडेड जूनियर क्लर्क का है ना, एडेड क्लर्क का फॉर्म भर सकता है। अब बात करेंगे यहाँ पर भर्ती फंसने की प्रबल संभावना के बारे में। तो दोस्तों आपको बता दें, जहाँ तक मेरा यकीन है और या जो अन्य लोग कह रहे हैं, जो लोगों के प्रश्न आ रहे हैं, जो लोगों का इस समय मूड बन रहा है, उन सबको देखते हुए मुझे यह लग रहा है कि ये भर्ती फंसेगी। क्यों फंसेगी तो अब इसका वाकया समझ लीजिए। एक बात मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। आप लोग जानते होंगे उत्तर प्रदेश हो या सेंट्रल गवर्नमेंट हो, हर जगह क्या है, जितनी भी मोस्टली ग्रुप सी की वैकेंसी हैं उन सबसे इंटरव्यू हटा दिया गया है।
है ना। यहाँ तक कि टीजीटी भर्ती में भी पहले इंटरव्यू होता था और इस भर्ती में अभी इंटरव्यू हटा दिया गया, आप लोग जानते हैं, सिर्फ प्रवक्ता भर्ती में इंटरव्यू होता है। तो जब टीजीटी भर्ती से इंटरव्यू हटा दिया गया और अन्य जो भी यूपी ट्रिपल एस सी से भर्तियाँ आती हैं उनमें भी आप लोग देखिए नई भर्तियों में इंटरव्यू नहीं होता है, भले प्रिया मेंस हो जाए वो अलग बात है, ठीक है। तो लेकिन ये भी एक तरीके से देखा जाए तो ग्रुप सी कहेंगे या तो इसकी के अंदर वैकेंसी आती है ग्रुप सी में और इसमें इंटरव्यू आपका होना है, ठीक है। और यहाँ तक कि नहीं इंटरव्यू के जो मार्क्स हैं आपकी फाइनल मेरिट में भी जुड़ेंगे, है ना। तो जब सब भर्तियों से इंटरव्यू हटा दिया गया तो इस भर्ती में इंटरव्यू क्यों करवाया जा रहा है, ये भी एक बड़ा प्रश्न है। और इस मामले को लेकर के सुनने में आ रहा है कई सारे अभ्यर्थी जो कोर्ट जा रहे हैं, क्योंकि अगर इंटरव्यू होगा तो ये मान लीजिए कि वहाँ पर भ्रष्टाचार होने की पूरी संभावना रहती है, है ना। तो इस मामले को लेकर के अभ्यर्थी अगर कोर्ट जाएंगे तो जाहिर सी बात है अभ्यर्थियों के पक्ष में ही इसका निर्णय आने की संभावना है, जहाँ तक मुझे लगता है। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा अपने विचार, ठीक है। तो अगर कोर्ट से भर्ती मामला फंस गया तो ये भर्ती फंसी फंसाई है और फिर भर्ती रद्द ही होगी, इसकी नियमावली बदलेगी, उसके बाद ये भर्ती जो है यूपी ट्रिपल एस सी से कराई जाएगी, ऐसे मुझे, ऐसा मुझे लग रहा है, क्योंकि जो अन्य डिपार्टमेंट की कलर की वैकेंसी होती है वो यूपी ट्रिपल एस सी करवाता है, ठीक है। और ये जो ऐसी पहली भर्ती हो रही है यहाँ पर, ये जो है स्कूल वाइज हो रही है। तो स्कूल वाइज कराने में सीधे सीधे देखा जाए तो मैनेजर मुख्य भूमिका के रूप में रहेंगे और मैनेजर जिसका चाहे उसका चयन कर लेंगे। एक पद है तो ज़्यादातर मैनेजर के तो रिश्तेदार नातेदार होते हैं, उन्हीं को पद आराम से वो भर सकते हैं। ऐसा कई बार देखा गया है कि इस तरह के जब भी मामले होते हैं तो आराम से मैनेजर अपने हिसाब से कर लेते हैं। तदर्थ शिक्षकों का मामला आप लोग जानते ही हैं। और दूसरी बात यहाँ पर यह है कि जो लोग आवेदन करना चाह रहे हैं, सपोज़ करो आपका सत्तर परसेंट पी टी स्कोर है या पचहत्तर परसेंट है, आप इसमें आवेदन करना चाह रहे हैं, आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा, तब भी एक बार ये ज़रूर सोचिएगा कि अगर आप टीजीटी पीजीटी या शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो इसमें आप जो संतुष्ट नहीं हो पाएंगे। क्यों नहीं हो पाएंगे? क्योंकि इसमें जो सैलरी मिलेगी, जो ग्रेड पे होगा, इसका दो हज़ार ग्रेड पे है, ठीक है। यानी सैलरी की बात करें तो लगभग अट्ठाईस हज़ार से बत्तीस हज़ार के आसपास सैलरी आपको यहाँ पर मिलेगी। और अगर आप टीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पर अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो ग्रेड पे छियालीस सौ की टीजीटी जॉब है और पीजीटी जो जॉब है वो ग्रेड पे अड़तालीस सौ की है। और यहाँ पर जो सैलरी बनेगी इस बासठ हज़ार के रुपये के ऊपर ही आपकी बनेगी। तो अगर आप टीजीटी पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो जहाँ तक मुझे लगता है इसका फॉर्म आपको नहीं भरना चाहिए। मन लगा करके आप टीजीटी पीजीटी की तैयारी करिए, एलटी ग्रेड प्रवक्ता की तैयारी करिए, उसमें आपका निकल जाएगा। हाँ, जिनका, जिनके पास कोई विकल्प नहीं है, जिसके पास सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन, जिसका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा है या जो जस्ट अभी बा-, बारह पास हुए हैं, वो इस भर्ती के लिए अगर उत्साहित हों तो अच्छी बात है, है ना। लेकिन TGT PGT LT grade teaching job वाले इनके लिए ना ही फार्म भरें तो जहाँ तक मुझे ऐसा लगता है कि कोई फ़ायदा नहीं होगा आपको। बाकी ये सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड करता है, सारी चीज़ें जो मैंने बताई।
ये हर व्यक्ति के लिए अलग अलग हो सकती है, किसी की कंडीशन कुछ हो सकती है, किसी की कंडीशन कुछ हो सकती है, तो आपको अपने हिसाब से निर्णय लेना है, ठीक है। तो आने वाले टाइम पर जो कुछ भी अपडेट मिलेगा आपको देते रहेंगे। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।